Hello everyone, welcome back to channel. तो पिछले कुछ दिनों से एमसीक्यू सीरीज़ चल रही है और आज इस सीरीज़ का है डे 17। तो चलिए शुरू करते हैं। Hello everyone, welcome back to channel. तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो चलिए आज की नई क्लास की शुरुआत करते हैं और आज हम कवर करने वाले हैं फिर से उत्तराखंड एमसीक्यू सीरीज़ डे 17। कल हमने कवर किया था डे 16 और आज है डे 17। और UKPSC के कंप्लीट नोट्स हम आपको इस सीरीज़ में पढ़ा रहे हैं और यदि आप इस Pdf को लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में आपको WhatsApp GROUP LINK- मिल जाएगा, तो आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला एमसीक्यू है, उत्तरांचल में संतान कल्याण के लिए निम्न में से कौन सा पर्व मनाया जाता है? इसमें है ऑप्शन ए विरुड़िया, भिरोली, हरेला और खतडुबा। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी भिरोली। उत्तरांचल में संतान कल्याण के लिए यानी संतान प्राप्ति के लिए भिरोली पर्व मनाया जाता है, या हम कहेंगे कि जब संतान प्राप्त हो जाती है और उसके कल्याण के लिए। अगला एमसीक्यू है, लामण निम्न में से किस प्रकार का गीत है? प्रणय गीत, उपदेशात्मक, मांगलिक गीत और कृषि गीत। ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही आंसर है प्रणय गीत। लामण एक प्रणय गीत है। अगला एमसीक्यू है, मुरखली, नथुली और गुलबंद क्या है? ऑप्शन नंबर ए है नृत्य शैली, बी है लोकगीत और सी है आभूषण, डी है कस्बे। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी आभूषण। उत्तराखंड के जो आभूषण हैं वो है मुरखली, नथुली, गुलोबंद, ये उत्तराखंड के प्रमुख आभूषण हैं। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से किस नृत्य में गीत नहीं गाया जाता है? छोपती, झोड़ा, छपेली और छोलियो। तो छोलियो एक गीत है जिसमें नृत्य, इसके नृत्य में गीत नहीं गाया जाता है, छोलियो। Option number D is right answer. अगला है, निम्नलिखित में से कौथिक शब्द का क्या अर्थ है? मेला, नृत्य, एक खाद्य उत्पाद और अनाज एवं मोटे अनाज। अब उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र की बात की जाए या गढ़वाली क्षेत्र की बात की जाए, गढ़वाल क्षेत्र की, तो वहाँ एक शब्द आता है कौथिक, जिसको कि अगर आप हिंदी से उसका तात्पर्य ले लो तो वो है मेला, यानी कौथिक मीन्स मेला। Option number A is right answer. अगला एमसीक्यू है, चीन युद्ध के पहले निम्न में से किस जनजाति के लोग तिब्बत से व्यापार करते थे? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है भोटिया, ऑप्शन बी है राजी, ऑप्शन सी है बोक्सा और ऑप्शन डी है जौनसारी। तो आपका जो इसमें सही आंसर है वो है Raji. Option number B is right answer.
जब चीन के साथ युद्ध हुआ था तो उससे पहले जो लोग यानी जो उत्तराखंड की जो जनजातियाँ थी वो वो थी राजी जनजाति, वो तिब्बत से व्यापार करते थे। और ये जो लोग रहते थे वो रहते थे आपके उत्तराखंड में पिथौरागढ़ जन जनपद में, चंपावत ज़िले में और नैनीताल ज़िले में। और पिथौरागढ़ की बात की जाए तो ये धारचूला और डांडी हाट, कनाली छीनी, इन गांव में रहते थे। अगला एमसीक्यू है, हिमालयन राजमार्ग परियोजना को कहाँ से कहाँ तक क्रियान्वित किया गया है? मुनस्यारी से माणा तक, पांगो से पुराला तक, लोहाघाट से ट्यूनी तक और उपयुक्त में से कोई नहीं। सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, लोहाघाट से ट्यूनी तक। अगला है, निम्न में से उत्तराखंड का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है? बहत्तर, बहत्तर ए, बहत्तर और तिहत्तर ए और चौहत्तर। तो इसमें जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, बहत्तर ए। उत्तराखंड का जो सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है, एन एच है, नेशनल हाईवे, वो है एन एच बहत्तर ए। अगला एमसीक्यू है, टिहरी परियोजना में सहयोग हेतु रूस से समझौता किस वर्ष हुआ था? 1975 में, उन्नीस सौ उनबे में और 1986 में एंड उन्नीस सौ उनबे में, ओ सॉरी नब्बे में। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है 1986 में। Option number C is right answer. Tehri परियोजना में सहयोग हेतु यानी जो टिहरी परियोजना थी उस उसके लिए जो सहयोग चाहिए था तो तब सन 1986 में उस समय रूस से समझौता हुआ था। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड राज्य की सर्वाधिक क्षमता वाली कृत्रिम झील कहाँ पर स्थित है? टिहरी गढ़वाल में, कालागढ़ में, कोठार में और लखवाड़ में। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है, कोठार में। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित दर्रों में से कौन से दर्रे से मानसरोवर धर्मार्थी गुजरते हैं? माणा पास, लिपुलेख पास, नाम नामा पास, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है लिपुलेख पास। अगला एमसीक्यू है, मंदाकिनी नदी का संबंध किस जल प्रवाह से है? अलकनंदा, भागीरथी, यमुना, धौलीगंगा। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, अलकनंदा। अगला एमसीक्यू है, एस्कॉर्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? उत्तरकाशी, हरिद्वार, पिथौरागढ़ या टिहरी। तो आपका सही आंसर है पिथौरागढ़ जिला। Option number C is right answer. तो अगला एमसीक्यू है, वृक्षों पर रक्षा सूत्र बांधकर उनके रक्षा का संकल्प लेने संबंधी आंदोलन सन उन्नीस सौ चौरानवे में कहाँ पर शुरू हुआ था? चमोली पर या चमोली में, टिहरी में, उत्तरकाशी में, पौड़ी में। तो आपका इस जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, टिहरी में। सन उन्नीस सौ चौरानवे में जो आंदोलन हुआ था वो आंदोलन था वृक्षों पर रक्षा सूत्र बांधकर उनकी रक्षा का संकल्प, तो उसके संबंधी जो आंदोलन हुआ था वो टिहरी जिले में हुआ था सन उन्नीस सौ चौरानवे में।
अगला एमसीक्यू है, सर्वाधिक संगमरमर भंडार उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? चमोली, नैनीताल, अल्मोड़ा, देहरादून। का जो सही आंसर है वो है देहरादून। अगला एमसीक्यू है, क्रीम रंग के भारी व सख्त प्रकार के चूने भंडार उत्तराखंड के किस शहर, शहर या क्षेत्र में स्थित है? मंदराम क्षेत्र में, बारकोट क्षेत्र में, मसूरी क्षेत्र में और डोईवाला क्षेत्र में। तो सही आंसर है मसूरी क्षेत्र में। Option number C is right answer. अगला एमसीक्यू है, पर्वतीय क्षेत्रों में सीढ़ीनुमा खेती के लिए सीढ़ियाँ अधिक से अधिक कितने प्रतिशत भूमि के ढाल तक बनाई जाती है? तो पंद्रह प्रतिशत आपका सही आंसर है। ये आपका रिवाइज हो गया, रिवीजन हो गया, कल वाले सीरीज में आपको ये पढ़ाया था। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड राज्य में दूध एवं दुग्ध उत्पादों को किस नाम से बेचा जाता है? पराग, नंदन, आंचल और अमूल। तो आंचल आपका इसमें सही आंसर है। होपफुली कि अब आपके ये कंप्लीट हो चुका होगा। अपना लास्ट सेकंड क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में कृषि मापने या नापने का पैमाना क्या है? मीटर एवं सेंटीमीटर, गज व फीट, नाली व मुट्ठी, बीघा व बिस्वा। तो नाली व मुट्ठी आपका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर सी। हमारा लास्ट एमसीक्यू है और इस सीरीज़ का लास्ट एमसीक्यू जो है वो है, उत्तराखंड राज्य में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर खेती की जाने वाली कौन सी दो फसलें हैं? गेहूं व चना, गेहूं व गन्ना, ओ सॉरी गेहूं व चावल, गेहूं व गन्ना, गेहूं व आलू, गेहूं व चना। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है गेहूं और चावल। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है। Option number A is right answer. गेहूं और चावल उत्तराखंड में सर्वाधिक बोया जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी यहीं पे समाप्त होती है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching. Stay connected, stay blessed.